Hello everyone, welcome back to our channel stitching diary. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी प्लेन blouse की cutting और stitching, और साथ ही आपको मटका नेक की cutting और stitching भी बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने अपने blouse का फैब्रिक और साथ ही अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है। सबसे पहले हमें अस्तर को खोल करके अच्छे से इसे टू फोल्ड करके बिछा लेना है, जिससे हमारी फ्रंट और बैक पार्ट की cutting होगी। तो अस्तर को हमें पहले अच्छे से खोल करके टू पार्ट करके अच्छे से बिछा लेना है। आपको जितनी ही कपड़े की ज़रूरत होगी आप उतने ही कपड़ा टू फोल्ड करें। तो आपको जितनी मापी लेनी है उसकी फो, फोर से डिवाइड कर लें और फिर मार्किंग करें। तो इसमें आप कोई भी blouse की cutting कर सकते हैं, मीन्स कितनी भी साइज़ की आप blouse की cutting कर सकते हैं। तो मैं ये थर्टी एट साइज़ की blouse बनाऊंगी। इसके लिए मैंने अपने blouse की जो लेंथ है उसके लिए sixteen sixteen and half inch पे मार्क किया हुआ है, सॉरी। इस तरह से मार्किंग कर ली है मैंने। अब जो हमारी फिटिंग की जो मापी होगी उससे हमें मार्क करेंगे, जिसके लिए मैंने नाइन एंड हाफ इंच पे मार्क किया हुआ है और साथ ही एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें टू इंच लेना है। तो इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद हमें स्केल की हेल्प से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है और अब हम इसे कट करेंगे। ये हमारी बैक पार्ट की cutting होगी। हमें फ्रंट पार्ट के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा रखनी होगी, जिसे मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। तो देखिए मैंने बैक पार्ट की cutting कर ली है। अब फ्रंट पार्ट के लिए भी हमें कपड़े को वैसे ही टू फोल्ड करके अच्छे से बिछा लेना है। इसके बाद हमें नीचे की साइड से वन इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है, क्योंकि हमारी जो आ, जो हमारी जो टक्स लगेगी जिसके वजह से हमारी कपड़ा हल्का कम हो जाएगी, इसलिए हमें पहले ही एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लेना है। तो इसलिए मैंने वन इंच पे इस तरह से मार्क कर लिया है। मार्क कर लेने के बाद जो हमारी बैक पार्ट है वैसे ही हमें उसे फ्रंट में बिछा लेना है अच्छे से, और इस तरह से हमें वन इंच का डिफरेंस रखते हुए बिछा लेना है। और हमें दूसरी साइड से भी, मीन्स हमारी विड्थ की जो साइड है उधर से भी हमें हाफ इंच का मार्जिन ले लेना है फ्रंट पार्ट के लिए। तो इस तरह से मार्जिन लेने के बाद स्केल की हेल्प से हमें इसे भी सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब जैसे ही बैक पार्ट की cutting है वैसे ही हमें फ्रंट पार्ट की पहले cutting कर लेनी है। cutting कर लेने के बाद हमें अपनी नेक और आर्म होल की cutting करेंगे। तो देखिए मैंने अपने बैक और फ्रंट पार्ट की cutting इस तरह से कर ली है। अब सबसे पहले हमें अपने बैक नेक की cutting करनी है और इसके लिए हम अपने बैक पार्ट को अच्छे से बिछाएंगे और फ्रंट पार्ट की cutting हमें इसके बाद करेंगे। तो बैक पार्ट के लिए हमें इस तरह से कपड़े को अच्छे से रख लेना है।
अब हमें मार्किंग स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले हमें नेक की मार्किंग करनी है, जिसके लिए हमें ऊपर से हमें ढाई इंच पे मार्क करनी है, means two point five centimetre पे मार्क करनी है, सॉरी। अब हमें शोल्डर के लिए थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे मार्क कर लेना है। आर्म होल की जो गोलाई रहेगी उसके लिए मैं सेवन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लूँगी और फिर स्केल की हेल्प से इन सारी लाइंस को मिला लूँगी। अब हमें इसे इस तरह से शेप दे देना है। अब हमारी जो नेक होगी वो मैं मटका नेक बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मुझे जो मैं इसकी लेंथ लूँगी अपनी नीचे की साइड से मैं फाइव इंच का मार्क छोड़ूंगी, मार्जिन छोड़ूंगी और ऊपर की मैं डीप नेक बनाऊंगी इसके लिए। तो ऊपर की ओर से भी मापी करके मैं बता दूंगी ये ट्वेल्व सेंटीमीटर की होगी। अब नीचे की साइड से हमें थ्री इंच पे मार्क कर लेना है। ऊपर की मार्किंग और नीचे की मार्किंग को हमें स्केल की हेल्प से मिला लेना है। अब मिलाने के बाद हमें इसे इस तरह से शेप देना है। मैं थोड़ा इसे और अंदर की ओर करूँगी। सो देखिए इस तरह से हमें मार्किंग कर लेनी है और जो अंदर की साइड मैंने मार्किंग की है वो हम कट करेंगे। तो चलिए अब इसे भी हमें कट कर लेना है। और अब हम हमारी जो आर्म होल की मार्किंग है उसे भी कट कर लेंगे। अब हमारी जो फ्रंट पार्ट है अब हम उसकी cutting करेंगे। सो फ्रंट वाले हिस्से को हम ऐसे रखेंगे, अच्छे से बिछा लेने के बाद हम इसकी मार्किंग स्टार्ट करेंगे। बंद वाली साइड को मैं अपनी ओर रख रही हूँ अब सबसे पहले हमें नेक की मार्किंग करनी है। वैसे ही हमें ढाई इंच पे मार्क कर लेना है, सॉरी सेंटीमीटर, और शोल्डर के लिए हमें थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे मार्क करना है। अब आर्म होल वैसे ही हमें सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे मार्क करना है और फिर इसे मिला लेंगे हम। अब हमें फ्रंट पार्ट की cutting करनी है, इसलिए जो इसके हम गोलाई देंगे वो थोड़ी अंदर की और साइड से देंगे। मैंने पहले ही इसे अंदर की साइड पे करके गोलाई दे दिया है। अब जो हमारी नेक की फ्रंट नेक होगी वो मैं सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर रखूँगी। तो इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद अब इसे भी हमें कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद हमारे जो आगे वाला हिस्सा है जिसके उसे भी हम बीच से अलग कर लेंगे, दोनों को बंद साइड को खोल देंगे कट करके। सो अब हमें टक्स जहाँ जहाँ हमें टक्स लगाना है उसकी भी हम आपको मार्किंग बता देते हैं। इसके लिए हमें नीचे की ओर से थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे मार्क करना है इस तरह से, और ऊपर की साइड हमें फाइव इंच पे मार्क करना है। नॉर्मली जो फिफ्टीन सेंटीमीटर की blouse होती है उसमें हमें फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे मार्क करते हैं। सो ये सिक्सटीन की है इसलिए मैं फाइव सेंटीमीटर पे मार्क करूँगी। अब इधर साइड से हमें ऊपर जो नेक होगी उधर साइड से हमें three point sorry two point seven five centimetre पे मार्क करना है और हमें ढाई सेंटीमीटर पे आगे इस तरह से मार्क कर लेनी है। अब इस साइड से हमें थ्री सेंटीमीटर पे मार्क करना है और इधर से हमें इस तरह से मार्किंग कर लेनी है तिरछी करके ढाई सेंटीमीटर पे। अब हमें इन दोनों लाइन को मिला लेना है स्केल की हेल्प से। ओके, अब जो हम आर्म होल के जो कोन है वहाँ से हमें वापस से ऊपर की साइड से हमें ढाई सेंटीमीटर पे मार्क करनी है और कोन से हमें सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। सो देखिए मैंने इसकी भी मार्किंग बता दी। अब मेन फैब्रिक में मैं इसे कट कर लेती हूँ। सो देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। मेन फैब्रिक में भी दोनों आगे और बैक पार्ट दोनों को कट किया हुआ है।
सो, इस तरह से फ्रंट और बैक पार्ट की cutting कर लेने के बाद हम अपने जो स्लीव्स की cutting करेंगे। तो इसके लिए हमें जो हमारी एक्स्ट्रा जो हमारी अस्तर की फैब्रिक बची थी, अब पहले उसमें अपने स्लीव्स की cutting कर लेते हैं। चलिए, तो ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा जो अपना अस्तर का फैब्रिक बचा था उसे इस तरह से ले लिया है। आपको जितना ही फैब्रिक का ज़रूरत हो आप उतना ही लें। तो सबसे पहले मैं अच्छे अच्छे से बिछा लूँगी और फिर इसकी लेंथ देख लूँगी कितनी है। सो ये थर्टीन सेंटीमीटर है, तो मैं फाइव एंड हाफ सेंटीमीटर एक साइड की स्लीव्स की cutting करूँगी, जो लेंथ होगी एक साइड की स्लीव्स की। सो, इस तरह से मैंने इसे डबल फोल्ड किया हुआ है और आपको जितना फैब्रिक का यूज़ हो उतना ही फैब्रिक को आप फोर फोल्ड कर लें इस तरह से, सॉरी टू फोल्ड कर लें। इसके बाद हमें मार्किंग करनी है। अब हमें सबसे पहले अपने जो स्लीव्स की जो लेंथ है उसे मार्क कर लेना है। तो मैं फाइव एंड हाफ इंच पे इस तरह से मार्क कर लूँगी और स्केल की हेल्प से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। इसके बाद हमें जो अपनी जो स्लीव्स की जो फिटिंग है उस पर मार्क करना है। तो मैं पहले सेवन एंड हाफ इंच पे इस तरह से मार्क कर लूँगी। अब हमें ऊपर की साइड से ढाई इंच पे मार्क करना है। आप चाहें तो इसकी जो लेंथ है और बढ़ा सकते हैं। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक रखनी है, वो मैं टू इंच की रखूँगी, टू सेंटीमीटर की रखूँगी सॉरी। इस तरह से मार्क कर लेने के बाद हमें इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है यहाँ पे। अब हमें जहाँ पे हमें लाइनिंग दिया था वहाँ तक इस तरह से गोलाई देते हुए हमें अपनी स्लीव्स की मार्किंग कर लेनी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। सो देखिए मैंने इसे कट किया हुआ है। अब हम नीचे के जो जॉइंट है उसे भी कट करके अलग कर लेंगे दोनों स्लीव्स को। अब हमें हाफ जो हमारी स्लीव की जो हाफ मैंने जो मार्किंग की थी वहाँ से हमें इस तरह का एक साइड पे हमें इस तरह से अंदर की ओर मार्किंग करनी है और इसे कट करना है। ये हमारी blouse की फ्रंट साइड में आएगी। अब इसे हमें मार्क कर लेना है ताकि हमें याद रहे कि ये हमारी फ्रंट साइड में आएगी। अब हम इसे मेन फैब्रिक में भी कट कर लेंगे।
सो देखिए मैंने इसे मेन फैब्रिक में कट कर लिया है। सो इसी तरह से हमारी जो blouse की cutting है वो कंप्लीट होती है। अब इसकी पट्टी और जो नेक की जो हमें पाइपिंग बनाएंगे वो अब मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगी। सो होप ये वीडियो आप लोगों को समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो कैसी लगी आप लोगों को। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। मैं इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों को लाती रहूँगी। Thank you.